Hello everyone, welcome to Madhya Pradesh सामान्य ज्ञान। यह Lecture मध्य प्रदेश की प्रमुख नदियों के ऊपर होगा। नदियों से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है वो आपको दी जाएगी। ये एक Lecture मध्य प्रदेश का जो नदियों का टॉपिक है वो पूरा कवर करेगा। यानी कि आप अगर ये एक Lecture देखते हैं तो आप जो है मध्य प्रदेश से अगर नदियों से क्वेश्चन आते हैं तो आप उसमें थोड़ा सा कॉन्फिडेंस फील करेंगे। तो ये Lecture मेरे द्वारा दिया जा रहा है। My name is Vikram Khandelkar. तो आइए शुरू करते हैं। बात करते हैं नर्मदा नदी की। नर्मदा नदी का जो उद्गम स्थल है वो अमरकंटक की पहाड़ी अनूपपुर से हुआ है। और अनूपपुर से ही याद रखिए अमरकंटक की पहाड़ी से तीन नदियों का उद्गम हुआ है। एक तो है सोन नदी, दूसरी है जोहिला नदी और तीसरी है अपनी नर्मदा नदी, जिसे मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कहा जाता है, जिसकी कुल लंबाई है तेरह बारह किलोमीटर, जिसमें से मध्य प्रदेश में ये दस सतहत्तर किलोमीटर बहती है। और एक बार तो इसका अपवाह क्षेत्र भी पूछ लिया गया था पेपर में, ये भी याद रखना जरूरी है। आप ये भी याद रखिए, nine three one eight zero kilometre square, ये Vyapam की परीक्षा में पूछा था एक बार, ये भी याद रखिए आप, यही परीक्षा में पूछा जाता है। इसकी सहायक नदियाँ कौन-कौन सी करके पूछा जा सकता है। क्वेश्चन इस प्रकार का बन सकता है कि इनमें से कौन सी नर्मदा की सहायक नदियाँ नहीं है, इसलिए पूरी सहायक नदियाँ याद रखना जरूरी है। एक तो है तवा नदी, शेर नदी, शक्कर नदी, हिरण नदी, दूध नदी, हाथिनी, ऊटी, कानर, बारना, तिंदोली और मान नदी। ये सब नर्मदा की सहायक नदियाँ हैं, थोड़ी इंपॉर्टेंट नदियाँ हैं। और नर्मदा नदी से आपको इंपॉर्टेंट और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे दूँ, नर्मदा नदी को मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कहा जाता है। और ये, ये मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात से होते हुए गुजरात से होते हुए खंबात की खाड़ी में भरूच नामक स्थान पर गिर जाती है, अरब सागर में मिल जाती है। और नर्मदा नदी को, नर्मदा नदी की कुल इकतालीस सहायक नदियाँ हैं। और नर्मदा नदी को ऋग्वेद में रेवा के नाम से जाना जाता था, यानी इसका प्राचीन नाम जो था वो था रेवा। और ये पूरब से पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है, पूरब से पश्चिम की ओर बहती है और ये डेल्टा नहीं बनाती है, एस्चुरी बनाती है। याद रखिए, ये डेल्टा नहीं बनाती। मध्य प्रदेश की तीन नदी डेल्टा नहीं बनाती, यानी पूरब से पश्चिम की ओर बहने वाली जो नदियाँ हैं, जैसे कि बात करते हैं अपन, एक नर्मदा नदी है, एक ताप्ती नदी है, ये पूरब से पश्चिम की ओर बहती है और ताप्ती नदी को मध्य प्रदेश नर्मदा नदी की जुड़वा बहन भी कहा जाता है। और ये दोनों नदियाँ डेल्टा नहीं बनाती, एस्चुरी बनाती है। ये पृथ्वी के घूर्णन दिशा के विपरीत बहती है, यानी ये पूरब से पश्चिम बहती है। और याद रखिए, पृथ्वी कैसी घूमती है, पश्चिम से पूरब। तो नर्मदा नदी के बारे में इतना ही।
आगे देखते हैं चंबल नदी। चंबल नदी, चंबल नदी का उद्गम स्थल इंदौर के, इंदौर के जानापाव की पहाड़ी से होता है। याद रखिए, पहाड़ी का नाम परीक्षा में पूछता है डायरेक्ट, जानापाव की पहाड़ी से होता है। और चंबल नदी का जो प्राचीन नाम था वो परीक्षा में पूछता है। चंबल नदी का प्राचीन नाम था चमरावती, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और चंबल नदी की कुल लंबाई है नौ सौ पैंसठ किलोमीटर और ये मध्य प्रदेश, राजस्थान के बाद यूपी में यमुना नदी से मिल जाती है। और ये एक बार एक प्र, इस प्रकार का भी क्वेश्चन पूछा गया है कि मध्य प्रदेश और राजस्थान की सीमा रेखा का विभाजन कौन सी नदी करती है, तो चंबल नदी। और इसकी कुछ कुछ इंपॉर्टेंट सहायक नदियाँ हैं जो आपको पता होना ज़रूरी है, जैसे कि एक है सबसे बड़ी, यानी एक नदी है क्षिप्रा, एक है बानास, सिवाना, काली सिंध, सिंध, पार्वती और कुंवारी और कूनो। ये इतनी नदियाँ मिलेगी आपको किसकी, चंबल की सहायक नदियाँ। और ये पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सी नदी चंबल की सहायक नदी नहीं है, और ये यमुना नदी में जाके मिल जाती है। आगे बात, ताप्ती नदी का उद्गम स्थल मुल्ताई की पहाड़ी, सतपुड़ा क्षेत्र में मुल्ताई की पहाड़ी बैतूल से होता है। और ताप्ती नदी भी पूरब से पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है, याद रखिए। और ये भ्रंश घाटी वी आकार की घाटी से बहती है। आपको मैंने एक चीज़ नहीं बताया था, नर्मदा नदी जो है वो भी भ्रंश घाटी और वी आकार की घाटी से बहती है और ज्वारमुख बनाती है, यानी एस्चुरी बनाती है। एस्चुरी की जगह ज्वारमुख भी परीक्षा में दे सकता है। ये भ्रंश घाटी, दरार घाटी, रिफ्ट घाटी और वी आकार की घाटी से बहती है नर्मदा और ताप्ती दोनों नदी। और आपसे एक चीज़ और नहीं बताया मैंने आपको, यानी मध्य प्रदेश का दो भागों में विभाजन का काम कौन सी नदी करती है, तो वो है नर्मदा नदी। नर्मदा नदी मध्य प्रदेश को विभाजन का काम करती है। और बात कर रहे थे अपन ताप्ती नदी की। ताप्ती नदी पूरब से पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है और ताप्ती नदी को सूर्य की पुत्री भी कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया है Vyapam में। और ये भी नदी खंबत की खाड़ी में अरब सागर में जाके गिरती है। बेतवा नदी का उद्गम स्थल कुमरा गांव रायसेन, विंध्याचल पहाड़ी कुमरा गांव रायसेन से हुआ है। और बेतवा नदी को मध्य प्रदेश की गंगा भी कहा जाता है, सर्वाधिक प्रदूषण, प्रदूषण, प्रदूषित के कारण। और मालवा की गंगा पूछेगा तो क्षिप्रा नदी को कहा जाता है, और मध्य प्रदेश की गंगा पूछा तो बेतवा नदी को। और बेतवा नदी यमुना की सहायक नदियां हैं, ये बात याद रखिए। आगे देखते हैं, सोन नदी की बात करते हैं। सोन नदी का उद्गम स्थल अमरकंटक की पहाड़ी से हुआ है, अनूपपुर से, और ये मध्य प्रदेश की एकमात्र नदी है जो जो डायरेक्ट गंगा नदी में जाके मिलती है, और इसे स्वर्ण नदी भी कहा जाता है। और ये मध्य और यह इस नदी पर घड़ियालों का संरक्षण भी किया जाता है, और यह बाण सागर परियोजना, ये सब चीज़ें तो अपन आगे देखेंगे। तो सोन नदी जो है मध्य प्रदेश की एकमात्र नदी है जो डायरेक्ट जाके गंगा में मिलती है। आगे देखते हैं। उसके बाद है क्षिप्रा नदी। क्षिप्रा नदी का उद्गम स्थल काकरी बर्डी की पहाड़ी इंदौर से हुआ है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काकरी बर्डी की पहाड़ी इंदौर से, और क्षिप्रा नदी के किनारे उज्जैन शहर बचा बसा हुआ है, जहाँ पर कुंभ का मेला लगता है। कुंभ का मेला भारत में चार जगह लगता है, याद रखिए। और ये तीन राउंड लेता है और बारह साल के अंतराल में लगता है, यानी एक ही जगह में बारह साल बाद लगता है। तो जैसे उज्जैन में लगता है क्षिप्रा नदी के तट पर, इलाहाबाद में लगता है गंगा नदी के तट पर, नासिक में लगता है गोदावरी नदी के तट पर, और हरिद्वार में लगता है गंगा नदी के तट पर। ये चार जगह लगता है भारत में कुंभ का मेला और बारह साल के अंतराल में लगता है। ये क्वेश्चन भी परीक्षा के हिसाब से आता है। आगे देखते हैं, और क्षिप्रा नदी से इतना ही। तवा नदी, तवा नदी, तवा नदी, तवा नदी का उद्गम स्थल महादेव पर्वत पचमढ़ी से होता है, होशंगाबाद जिले से। पचमढ़ी कहाँ है? होशंगाबाद जिले से। और तवा नदी में, तवा नदी किसकी? नर्मदा की सहायक नदी है। और तवा नदी में मध्य प्रदेश का सबसे लंबा पुल, जिसका नाम है तवा नदी पुल, ये बनाया गया है तवा नदी पे। आगे देखते हैं पार्वती नदी। पार्वती नदी का उद्गम स्थल है विद्या विद्यान। पार्वती नदी का उद्गम स्थल सीहोर से विद्या विंध्याचल पर्वत से उत्तर के उत्तर के तरफ से होता है, यानी विद्या विद्यान कगार से उत्तर की ओर होता है, सीहोर जिले से होता है, याद रखिए आप, सीहोर से होता है करके। ये इतना ही पूछा जाता है। और ये पार्वती नदी किसकी सहायक नदी है? चंबल की। ये काली सिंध नदी भी चंबल की सहायक नदी है। और ये जो है बगली तहसील देवास से होता है। काली सिंध नदी का उद्गम स्थल देवास से। उद्गम स्थल परीक्षा में पूछे जाते हैं, इसलिए आपको ये सब चीज़ें बताए जा रहे हैं। सिंध नदी का उद्गम स्थल सिरोंज तहसील गुना से, ये भी इंपॉर्टेंट है। केन नदी, केन नदी का उद्गम स्थल विंध्याचल के घने जंगल कैमूर की पहाड़ी कटनी से होता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। केन नदी का उद्गम स्थल कैमूर की पहाड़ी कटनी। वैनगंगा, या या ये पूछता है यहाँ से, वैनगंगा नदी का उद्गम स्थल डायरेक्ट पूछता है, ये उद्गम स्थल का नाम है मुंद्रा, और ये परसवाड़ा के पठार सिवनी से होता है। और वैनगंगा नदी के किनारे बालाघाट बसा हुआ है। और वैनगंगा नदी जो है महाराष्ट्र में जाके वर्धा नदी से मिल जाती है, और जो मिलती है, जो संगम स्थल है, वो प्राणहिता कहलाता है। और उसके बाद वर्धा नदी आगे जाके गोदावरी नदी में मिल जाती है। ये सब याद रखिए आप। आगे देखते हैं वर्धा नदी। वर्धा नदी भी मध्य प्रदेश की नदी है, इसका उद्गम स्थल बैतूल के मुलताई से ही हुआ है। शक्कर नदी छिंदवाड़ा, छोटी तवा नदी बैतूल, गार नदी लखनादौन सिवनी। कुंवारी नदी, ये इंपॉर्टेंट है, कुंवारी नदी का उद्गम स्थल है शिवपुरी का पठार यानी शिवपुरी। ये मान नदी बड़हा गांव धार, मान परियोजना भी धार में ही है। ये कूनो नदी शिवपुरी के पठार, ये भी इंपॉर्टेंट है। और एक ये है तमासा नदी यानी टोम्स नदी, तमकुंड जलाशय कैमूर की पहाड़ी से। एक और नदी है वीहड़ नदी। वीहड़ नदी का उद्गम स्थल है रीवा, रीवा से हुआ है। और इस नदी पर मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात चचई जलप्रपात है, 130 मीटर। इतने ही उद, इतने ही नदियों के उद्गम स्थल इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं अपन अब नदियों से रिलेटेड। नदियों में बने प्रमुख बांध देख लेते हैं अपन लोग। नर्मदा नदी, नर्मदा नदी के बारे में आपको एक चीज़ नहीं बताया था मैंने, भारत की पांचवी सबसे बड़ी नदी है। और इसमें जो है इंदिरा सागर बांध, जिसे पुनासा डैम के नाम से भी जानते हैं, ये खंडवा में है और यह मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा बांध है, याद रखिए। ओमकालेश्वर बांध खंडवा में है, ओमकालेश्वर राष्ट्रीय उद्यान भी खंडवा में है। महेश्वर बांध है खरगोन में। ओमकालेश्वर या ओमकालेश्वर याद रखिए खंडवा में आता है और महेश्वर आता है खरगोन में। ओमकालेश्वर ज्योतिर्लिंग भी है यहाँ पर। और सरदार सरोवर बांध ये गुजरात में है, जो मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है। ये चार राज्यों की संयुक्त परियोजना है। और यहाँ से एक और चीज़, ये जो इंदिरा सागर बांध है, ये बांध के ही आगे थोड़ा सा खंडवा में ही हनुवंतिया टापू है, यानी हनुवंती हनुवंतिया द्वीप है। तो हनुवंतिया द्वीप किस नदी पर है, इस प्रकार का क्वेश्चन भी आ जाता है, नर्मदा नदी पर। उसके बाद बात करते हैं चंबल नदी की। चंबल नदी में कौन से कौन से बांध है? चंबल नदी पे एक मिलेगा गांधी सागर बांध मंदसौर में है, वेरी इंपॉर्टेंट। और गांधी सागर अभ्यारण्य भी मंदसौर में है। जवाहरलाल सागर बांध ये कोटा में मिलेगा, राजस्थान में, और कोटा जो है चंबल नदी के किनारे बसा हुआ है। उसके बाद आता है राणा प्रताप सागर बांध, ये चित्तौड़गढ़ राजस्थान में। ये तीन प्रमुख बांध है चंबल नदी पर। और चंबल नदी पर चूलिया जलप्रपात भी है, वो सब अपन आगे देखेंगे। बात करते हैं मध्य प्रदेश के प्रमुख जलप्रपात की। जलप्रपात से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। नर्मदा नदी में जो कितने जलप्रपात है ये देख लेते हैं अपन। जो नर्मदा नदी का जो उद्गम स्थल है अमरकंटक अनूपपुर, अमरकंटक की पहाड़ी से जहाँ उद्गम स्थल होता है वहाँ पर मिलेगा आपको दूध धारा जलप्रपात, और वहीं पे मिलेगा कपिल धारा जलप्रपात। ये दोनों अनूपपुर में है, अमरकंटक में। उसके बाद जबलपुर के किनारे भेड़ाघाट में धुआंधार जलप्रपात मिलेगा आपको, ये जबलपुर ये। उसके बाद मिलेगा आपको खरगोन में महेश्वर में सहस्त्रधारा जलप्रपात, ये भी नर्मदा नदी में। और उसके बाद एक दो जलप्रपात है ये मंधार जलप्रपात और ये दर्दी जलप्रपात, ये दोनों हंडिया नामक स्थान पर है और ये भी नर्मदा नदी के जलप्रपात हैं। इतने जलप्रपात हैं नर्मदा नदी पर। आगे देखते हैं, चंबल नदी में मैंने आपको बता दिया, चंबल नदी में चूलिया जलप्रपात है, कोटा राजस्थान के पास चूलिया जलप्रपात। चचई जलप्रपात से इसको कंफ्यूज नहीं करने का है, वो मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात है जो बीहड़ नदी पर है रीवा में। ये आ गया जो बोल रहा था चचई जलप्रपात, बीहड़ बीहड़ नदी रीवा, मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, 130 मीटर। उसके बाद देखते हैं केवटी, ये केवटी जलप्रपात रीवा में है। पूर्वा जलप्रपात और बाहुटी जलप्रपात, ये तीनों इंपॉर्टेंट है, ये रीवा में है और ये तीनों जो है बीहड़ नदी पर है, ये याद रखिए आप, ये तीनों इंपॉर्टेंट है। उसके बाद एक और है पिया पिया वन जलप्रपात, ये भी मिलेगा रीवा में, ये भी बीहड़ नदी पर है। और ये पांडव जलप्रपात, ये एक कंफ्यूजन होता है यहाँ से, पांडव जलप्रपात जब भी पूछता है तो पचमढ़ी भी ऑप्शन में देता है, लेकिन याद रखिए पांडव जलप्रपात पन्ना में है, पचमढ़ी में नहीं है। पांडव की गुफाएं हैं पचमढ़ी में, ये पांडव जलप्रपात पन्ना। और उसके बाद है बेल लौही जलप्रपात, ये भी रीवा में मिलेगा, ये भी रीवा में मिलेगा। और ये पाताल पानी जलप्रपात इंदौर के पास मिलेगा चंबल नदी में। और ये झाड़ी दाह जलप्रपात, ये भी इंदौर में है चंबल नदी में। और ये केदारनाथ, ये अरावली श्रृंखला पर है। और ये एक है राहतगढ़ जलप्रपात सागर में, और राहतगढ़ का किला भी सागर में, आप जानते हैं। उसके बाद देखते हैं और कुछ कुछ प्रमुख जलप्रपात है जहाँ से क्वेश्चन आने की संभावना है। रजत जलप्रपात ये पचमढ़ी में मिलेगा होशंगाबाद में। और ये डाचेस फाल ये भी पचमढ़ी में होशंगाबाद में। अप्सरा फाल भी पचमढ़ी में है होशंगाबाद में। और ये बी फाल या वी फाल बोल सकते हैं इसको, ये पचमढ़ी होशंगाबाद में। और एक ये भालकुंड जलप्रपात इंपॉर्टेंट है, ये बेतवा नदी पर है। भालकुंड जलप्रपात बेतवा नदी पर। ये इतने इंपॉर्टेंट जलप्रपात थे। आगे देखते हैं मध्य नदियों के किनारे बसे प्रमुख शहर, यहाँ से क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बन जाते हैं, तो अपन देख लेते हैं कौन से शहर के किनारे कौन सी नदी के किनारे कौन से शहर बसे हुए हैं। जैसे बात करते हैं नर्मदा नदी की, नर्मदा नदी के किनारे एक इंपॉर्टेंट शहर जबलपुर बसा हुआ है, होशंगाबाद, महेश्वर यानी खरगोन, खरगोन में आता है महेश्वर, ओमकालेश्वर का मंदिर, ओमकालेश्वर ज्योतिर्लिंग भी नर्मदा नदी के किनारे बसा हुआ है खंडवा में, बड़वानी भी नर्मदा नदी के किनारे, मंडला भी है, झाबुआ भी है, निमाड़, निमाड़ कहा जाता था पहले खंडवा खरगोन वाले क्षेत्र को, और अभी भी खंडवा को पूर्वी निमाड़ और खरगोन को पश्चिमी निमाड़ कहा जाता है। ये बड़वाहा, ये खरगोन में आता है, बड़वाहा, बड़वाहा जो है ये खरगोन में आता है, ये भी नर्मदा नदी के तट पर। ये हंडिया, हंडिया देवास, देवास में आता है, ये भी नर्मदा नदी के तट पर बसा हुआ है। नरसिंहपुर भी नर्मदा नदी के तट पर बसा हुआ है। नेमावर, ये नेमावर देवास में आता है, ये भी नर्मदा नदी के तट पर है। ये पुनासा, ये मिलेगा खंडवा में, ये भी नर्मदा नदी के तट पर है। और एक निमाड़ का ये बड़वाहा, ये खरगोन में है, खरगोन में है, ये भी नर्मदा नदी के तट पर है। तो इतनी चीज़ें हैं नर्मदा नदी के तट पे बसी हुई, जहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं। चंबल नदी में देख लेते हैं इसके तट पे कौन कौन से, तो एक रतलाम, महू, श्योपुर, मुरैना और कोटा, ये चंबल नदी के किनारे बसे हुए हैं। पार्वन, पार्वती नदी के किनारे कौन कौन से बसे हुए देख लेते हैं, शाजापुर, राजगढ़, आष्टा, ये आष्टा सीहोर, सीहोर में आता है, ये आष्टा भी पार्वती नदी के किनारे बसा हुआ है। और ये है एक राजगढ़ में ब्योवरा, ब्योरा भी बसा हुआ है पार्वती नदी के तट पर। बेतवा नदी के तट पर इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा था। विदिशा भी बसा हुआ है बेतवा नदी के तट पर। ओरछा, ओरछा टीकमगढ़ में आता है, ओरछा का किला भी टीकमगढ़ में है। ओरछा टीकमगढ़ भी पूछ सकता है या ओरछा भी पूछ सकता है। तो ओरछा बसा हुआ है बेतवा नदी के तट पर। गुना और ये सांची, वेरी इंपॉर्टेंट, सांची यानी सांची आता है, सांची स्तूप रायन रायसेन में, ये भी बेतवा नदी के तट पर बसा हुआ है। और सांची के स्तूप का निर्माण करवाया था अशोक ने, और सांची स्तूप जो है यूनेस्को में शामिल है। आगे देखते हैं, पचमढ़ी जो है ये तवा नदी के तट पर बसा हुआ है और क्षिप्रा नदी के तट पर बसा हुआ है उज्जैन। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जहाँ पर कुंभ का मेला लगता है। और क्षिप्रा नदी के तट पर कभी मंदिर भी पूछ सकता है, तो महाकालेश्वर मंदिर, महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग बसा हुआ है क्षिप्रा नदी के तट पर। और ओमकालेश्वर ज्योतिर्लिंग पूछा तो ओमकालेश्वर ज्योतिर्लिंग बसा हुआ है नर्मदा नदी के तट पर। और मध्य प्रदेश में ज्योतिर्लिंग दो है, भारत में बारह ज्योतिर्लिंगों में से मध्य प्रदेश में ज्योतिर्लिंगों की संख्या है दो। आगे देखते हैं, ताप्ती नदी के तट पर, ताप्ती नदी के तट पर मिलेगा आपको एक बुरहानपुर और एक मुलताई, जहाँ से निकलती है ताप्ती नदी। ये दोनों बसे हुए ताप्ती नदी के तट पर। सिंध नदी के तट पर मिलेगा आपको शिवपुरी और दतिया, वेरी इंपॉर्टेंट है, शिवपुरी और दतिया बसा हुआ है सिंध नदी के तट पर। और काली सिंध नदी के तट पर देवास, और ये सोनकच्छ, ये इंपॉर्टेंट है, ये सोनकच्छ देवास में आता है। काली सिंध नदी के तट पर सोनकच्छ बसा हुआ है। और ये बागली, ये बागली देवास में आता है, ये भी, ये भी सिंध, काली सिंध नदी के तट पर बसा हुआ है। और ये बैनगंगा, बैनगंगा नदी के तट पर बालाघाट बसा हुआ है। और बैनगंगा नदी के बारे में आपको बता दूं, बैनगंगा नदी जो है दक्षिण की ओर बहने वाली नदी है, दक्षिण की ओर बहती है। ये मध्य प्रदेश की कुछ कुछ नदियां हैं जो दक्षिण की ओर बहती है, जैसे वर्धा नदी, बैनगंगा नदी। तो ये बालाघाट शहर इसके किनारे बसा हुआ है और ये दक्षिण की ओर बहने वाली नदी है। ये बिछिया नदी के तट पर बसा हुआ है रीवा, ये भी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ये खान नदी के तट पर बसा हुआ है इंदौर, ये पूछा था Vyapam में। और सीवना, सीवाना नदी के तट पर बसा हुआ है मंदसौर, वेरी इंपॉर्टेंट। और मंद सीवना नदी के तट पर पशुपति नाथ का प्राचीन शिव मंदिर भी बसा हुआ है जो मंदसौर में है। और विश्व प्रसिद्ध पशुपति नाथ का मंदिर काठमांडू नेपाल में है, बागमती नदी के तट पर। और ये मध्य प्रदेश में सीवाना नदी के तट पर है पशुपति नाथ का मंदिर मंदसौर में। माही नदी, माही नदी के किनारे बसा हुआ है धार। और कूची, ये भी धार में आता है। ये दो चीज बसे हुए माही नदी के तट पर। ये तट पे बसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना बढ़ जाती है, इसीलिए मैंने यहाँ पे ये रख, लिख रखा है। आगे देखते हैं अपन मध्य प्रदेश की प्रमुख परियोजना और जल विद्युत केंद्र देख लेते हैं। गांधी सागर जल विद्युत केंद्र, गांधी सागर जल विद्युत केंद्र ये मिलेगा आपको मंदसौर के भानुपुर तहसील में, और इसकी जो क्षमता है वो 115 मेगावाट है। ये इंपॉर्टेंट है, 115 मेगावाट ये। और ये चंबल घाटी परियोजना है मध्य प्रदेश की पहली नदी घाटी परियोजना थी, इसलिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये भानुपुर तहसील में मिलेगा। और जो गांधी सागर बाँध है ये मंदसौर को दो हिस्सों में बांटता है। राणा प्रताप सागर ये चित्तौड़गढ़ में मिलेगा, राजस्थान में कोटा में, ये भी चंबल नदी पर है। और जवाहरलाल सागर जल विद्युत परियोजना ये कोटा राजस्थान में, ये तीनों चंबल नदी पर है। और इंदिरा सागर, अब देखते हैं अपन इंदिरा सागर बाँध या पुनासा डैम भी बोलते हैं इसको। तो इंदिरा सागर जल विद्युत परियोजना पूछा या परियोजना पूछा तो ये है पुनासा डैम, यानी पुनासा की जगह में है खंडवा में, जिसकी क्षमता परीक्षा में आती है, काहे कि मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा बाँध है ये, एक हज़ार मेगावाट। ये एक हज़ार मेगावाट भी याद रखना जरूरी है।
पेंच जल विद्युत केंद्र, ये महाराष्ट्र में मिलेगा, यानी जिला नागपुर नागपुर जिले के अंतर्गत आता है। और इसका अन्य नाम पूछा जा सकता है तोतला डोल, तोतला डोल जल विद्युत केंद्र, ऐसा पूछा जा सकता है। ये बरगी परियोजना, इसको रानी अवंती बाई परियोजना के नाम से भी जाना जाता है और ये जबलपुर में बिजोरा ग्राम में, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और ये आता है यहाँ से क्वेश्चन डायरेक्ट, बाण सागर परियोजना किस नदी पे है? तो बाण सागर परियोजना सोन नदी पर है। और बाण सागर जल विद्युत केंद्र पूछता है या परियोजना पूछा है तो ये रीवा में भी मिलेगी आपको, सीधी उमरिया इधर साइड का क्षेत्र कवर करती है ये, रीवा सीधी उमरिया। ये पूछा था एक बार एमपीपीएससी क्वेश्चन में, वीर सिंहपुर जल विद्युत केंद्र कहाँ पर है करके, तो ये उमरिया में है, जोहिला नदी पर। नदी का नाम वैसे नहीं पूछेगा, वीर सिंहपुर जल विद्युत केंद्र उमरिया। ये राजघाट जल विद्युत केंद्र वेरी इंपॉर्टेंट, ये यूपी ललितपुर में भी आधा हिस्सा आता है और ये अशोकनगर मध्य प्रदेश में भी, और ये कहाँ पर है पूछा जाता है, राजघाट बाँध बेतवा नदी पर स्थित है। महेश्वर जल विद्युत केंद्र महेश्वर में है, खरगोन में, याद रखिए। ओमकालेश्वर खंडवा में आता है और महेश्वर खरगोन में आता है। ओमकालेश्वर जल विद्युत केंद्र पूछा तो महेश्वर खरगोन, और ओम का सॉरी महेश्वर जल विद्युत केंद्र पूछा तो महेश्वर खरगोन में, और ओमकालेश्वर जल विद्युत केंद्र पूछा तो ओमकालेश्वर खंडवा में, खंडवा में, और ओमकालेश्वर राष्ट्रीय उद्यान भी खंडवा में ही है। आगे देखते हैं, ये माड़ी खेड़ा जल विद्युत केंद्र, ये इंपॉर्टेंट है, ये माड़ी खेड़ा में है, जिला शिवपुरी, शिवपुरी में आता है माड़ी खेड़ा। ये माड़ी खेड़ा जल विद्युत केंद्र, इसी का एक और निकल नाम मिलेगा मोहिनी सागर, मोहिनी सागर ये भी शिवपुरी में और काली सिंध नदी पर है ये, याद रखिए इसको। उसके बाद आता है ये दा, दादा धुनी वाले ताप, ये ताप वाला लिखा गया है यहाँ पे, दादा, ये ताप विद्युत केंद्र लिखा गया थोड़ा सा, दादा धुनी वाले ताप विद्युत केंद्र ये खंडवा में है, और दादा धुनी वाले की समाधि पूछा तो वो भी खंडवा में है। सिंगाजी ताप विद्युत केंद्र ये डोंगरिया गांव खंडवा, ये दोनों ताप वाले लिखा गया है यहाँ पर, ये जल वाले नहीं है, ताप विद्युत केंद्र है। बाकी इसको भी याद रखिए, यही परीक्षा में पूछा जाता है। सिंगाजी की समाधि भी पूछेगा तो खंडवा, दादा धुनी वाले की समाधि पूछा तो खंडवा, ये दादा धुनी वाले का दरबार भी पूछा था तो खंडवा, और सिंगाजी ताप विद्युत केंद्र। और एक बार इस टाइप का पूछा था क्वेश्चन, सिंगाजी किस क्षेत्र के निवासी थे? तो सिंगाजी जो थे निमाड़ क्षेत्र के निवासी थे। सिंगाजी का मेला भी खंडवा में लगता है। बस इतना ही यहाँ से। आगे देखते हैं मध्य प्रदेश की प्रमुख परियोजना।
मध्य प्रदेश की प्रमुख परियोजनाएँ देख लेते हैं जो नदियों से इंपॉर्टेंट है। गोविंद वल्लभ पंत परियोजना, इसी का दूसरा नाम मिलता है बाण सागर परियोजना, ये सोन नदी पर है और ये मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार की संयुक्त परियोजना है। ये बात याद रखिए, इंपॉर्टेंट है। मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार की संयुक्त परियोजना है। हलाली परियोजना, हलाली नहर भी विदिशा में है। हलाली परियोजना, इसी का एक नाम मिलता है सम्राट अशोक सागर परियोजना के नाम से भी जाना जाता है इसको, याद रखिए हिलाली परियोजना। और हिलाली नहर पूछेगा, हिलाली नहर कहाँ पर है, तो विदिशा में, और ये हिलाली परियोजना विदिशा में है और इसी का एक और नाम है सम्राट अशोक सागर परियोजना। मान परियोजना कहाँ पर है करके क्वेश्चन आता है, धार में है। रानी अवंतीबाई सागर परियोजना, मैंने आपको बताया था बरगी न, बरगी, बरगी बाँध का बर, बरगी परियोजना को कहा जाता है, ये जबलपुर में है। उसके बाद आगे देखते हैं, तवा परियोजना मिलेगा आपको होशंगाबाद में। बाण सागर परियोजना सोन नदी पर, और ये मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार की संयुक्त परियोजना, ये आपको बता दिया मैंने। चंबल परियोजना, चंबल घाटी परियोजना, ये चंबल नदी पर है और ये मध्य प्रदेश की पहली नदी घाटी परियोजना थी और ये मध्य प्रदेश और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है, ये बात याद रखिए आप। और ये परियोजना के तहत तीन बाँध बनाए गए थे जो आपको मैंने बता दिया। नर्मदा घाटी परियोजना, यह मध्य प्रदेश की बहुउद्देशीय परियोजना है और ये मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान की संयुक्त, सॉरी गलत हो गया, ये ये वाली नहीं है, ये सरदार सरोवर परियोजना जो गुजरात में है, ये मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है। याद रखिए चार राज्यों की संयुक्त परियोजना सरदार सरोवर परियो-, सरोवर परियोजना और सरदार सरोवर बाँध भी गुजरात में है नर्मदा नदी पर। बात करते हैं बाघ परियोजना की। ये बाघ परियोजना मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना है। ईवी परियोजना इंपॉर्टेंट है, ये मध्य प्रदेश और उड़ीसा की संयुक्त परियोजना है। मध्य प्रदेश और उड़ीसा की संयुक्त परियोजना है। ये बावनथड़ी परियोजना बालाघाट में है, कटंगी तहसील तरफ, और ये मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना है और ये बावनथड़ी नदी पर है। आगे उर्मिला परियोजना ये छतरपुर में मिलेगी। केन बेतवा परियोजना ये मध्य प्रदेश की पहली नदी जोड़ो परियोजना परियोजना है छतरपुर जिले में, यानी एक नदी का पानी दूसरी नदी में ले जाया गया था। ये मध्य प्रदेश की पहली नदी जोड़ो परियोजना थी, केन बेतवा लिंक परियोजना। आगे देखते हैं, रानी लक्ष्मीबाई परियोजना, माता टीला परियोजना और राजघाट परियोजना, ये तीनों एक ही परियोजना का नाम है और ये बेतवा नदी पर है और ये मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। ये बारना परियोजना ये रायसेन में है। थावर परियोजना भी इंपॉर्टेंट है, मंडला में है।
और ये अपर वैन गंगा, इसी का नाम मिलेगा संजय सरोवर परियोजना। ये भीमगढ़ में मिलेगा आपको, भीमगढ़ सिवनी। और ये यहाँ पर, ये संजय सरोवर परियोजना यहाँ पर एशिया का सबसे बड़ा मिट्टी से निर्मित बाँध भीमगढ़ बाँध बनाया गया है संजय सरोवर परियोजना के तहत, यानी यहाँ पर। पेंच परियोजना छिंदवाड़ा में है, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना है। ये चो चोरल परियोजना ये इंदौर में है और ये मध्य प्रदेश की पहली अंतरघाटी परियोजना है। इतनी परियोजना है मध्य प्रदेश में जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आगे देखते हैं, कुछ महत्वपूर्ण नोट देख लेते हैं अपन। कालिदास की रचना मेघदूत और रघुवंश में नर्मदा नदी का वर्णन है। कालिदास ने नर्मदा को सोम प्रभावा कहा है और यूनानी विद्वान टालमी ने नर्मदा को नामोडोस और नामोडियस कहा है। ये भी बन सकता है। और ये हनुवंतिया टापू नर्मदा नदी पर है, खंडवा में बता दिया मैंने आपको। नर्मदा नदी के कुछ अन्य नाम देख लेते हैं। नर्मदा नदी का प्राचीन नाम मैंने आपको बता दिया था, उसे रेवा के नाम से जाना जाता था, रेवा कहा जाता था। और इसका सोमोदेवी भी कहा जाता है, मैकाल सूता, नामोदोस, ये नाम है इसके कुछ अन्य नाम। और नर्मदा नदी की कुछ सहायक नदियाँ देख लेते हैं अपन। एक हिरण नदी है, हिरण नदी जबलपुर में बहती है। उसके बाद तिंदोनी, तिंदोनी, बारना, कोलार, चंद्र केसर, चंद्रकेसर नदी थोड़ी इंपॉर्टेंट है, ये देवास से है, देवास में बहती है। मान नदी धार में, ऊटी, कानर, हाथिनी, हाथी हाथिनी नदी अलीराजपुर में, और और सांग, और उसके बाद है बारनार, बंजर, शेर, शेर नदी थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है, नरसिंहपुर, शक्कर, छिंदवाड़ा, यानी शक्कर नदी छिंदवाड़ा, और दूधी, दूधी नदी है छिंदवाड़ा से ये भी। तवा नदी होशंगाबाद, पचमढ़ी, और गंजल, छोटी तवा, कुंडी और गोई, ये कुछ महत्वपूर्ण नदियाँ हैं नर्मदा की। आगे देखते हैं, चंबल की सहायक नदियाँ देख लेते हैं अपन। चंबल नदी यमुना की सहायक नदी है और ये इटावा, इटावा में जाके यूपी में यमुना नदी से मिल जाती है। जैसे चंबल की एक सहायक नदियाँ देख लेते हैं अपन, बानास। ये बानास नदी, बानास ये मध्य प्रदेश की नदी नहीं है, राजस्थान की अरावली पर्वत के कुंभ, कुंभलगढ़ के पास से वीरों के मठ से निकलती है। यानी ये मध्य प्रदेश की नहीं है लेकिन राजस्थान की नदी है जो चंबल की सहायक नदी है। दूसरी देखते हैं अपन छिपरा। छिपरा है चंबल की सहायक नदी। सीवना ये, ये भी चंबल की सहायक नदी है। और ये काली सिंध जो देवास से निकलती है ये भी चंबल की सहायक नदी है।
उसके बाद ये पार्वती नदी भी चंबल की सहायक नदी है और ये कूनो कूनो नदी भी चंबल की सहायक नदी है। और एक है ये राजस्थान की ब्रह्म, ब्रह्माणी ब्रह्माणी नदी, ये राजस्थान से निकलती है और ये भी चंबल की सहायक नदी है। और यहाँ से थोड़ा सा एक ये देख लेते हैं अपन, कुंवारी नदी जो है, कुंवारी नदी याद रखिए सिंध की सहायक नदी है और सिंध जो है यमुना की सहायक नदी है, चंबल की नहीं है। कुंवारी नदी सिंध की सहायक नदी है और सिंध जो है यमुना की सहायक नदी है। आगे देखते हैं, पार्वती नदी और काली सिंध नदी का संगम पर प्राचीन काल में प्राचीन नगरी पद्मावती बसी हुई थी, ऐसा कहा जा, माना जाता है। पार्वती नदी का भीष्म पूर्व महाभारत में भी उल्लेख मिलता है। ये भी एक इम्पॉर्टेंट हो जाता है यहाँ से। अब आगे देख लेते हैं थोड़ा सा, उत्तर की ओर बहने वाली नदियाँ देख लेते हैं अपन। उत्तर की ओर कौन सी कौन सी नदी बहती है, तो एक उत्तर की ओर बहती है सोन नदी, मैंने बताया था मध्य प्रदेश की एकमात्र नदी है जो डायरेक्ट जाके गंगा नदी में मिलती है। पटना के पास दीनापुर, दीनापुर में गंगा नदी से मिल जाती है ये। और ये सोन नदी का अन्य नाम देख लेते हैं, इसे स्वर्ण नदी कहा जाता है, सोनभद्र नदी कहा जाता है, हिरण्य, हिरण्यवाह नदी कहते हैं। उसके बाद बात करते हैं बेतवा नदी की। बेतवा नदी को मध्य प्रदेश की गंगा कहा जाता है, बता दिया था मैंने आपको। ये, ये हमीरपुर यूपी के पास, यूपी के निकट यमुना में मिल जाती है बेतवा नदी। ये भी यमुना की सहायक नदी है। और देख ये केन नदी, ये भी उत्तर की ओर बहती है। और ये प्र, इसका प्राचीन नाम इम्पोर्टेंट है। इसका प्राचीन, प्राचीन समय में इसमें कर्णवती, कर्णवती कहा जाता था, कैनास और सुक्तमती के नाम से जाना जाता था। ये तीनों इम्पोर्टेंट है इसका। और केन नदी जो है इसमें पांडव जलप्रपात है, ये इम्पोर्टेंट है। दक्षिण की ओर बहने वाली नदियाँ देख लेते हैं। दक्षिण की ओर वैनगंगा नदी बहती है, वर्धा नदी बहती है, पेंच नदी बहती है। और वैनगंगा नदी आगे जाके वर्धा नदी में, महाराष्ट्र में वर्धा नदी से मिल जाती है। और इनका जो संगम स्थल है वो प्राणहिता कहलाता है, ये इंपॉर्टेंट है। और फिर वो नदी आगे जाके गोदावरी नदी से मिल जाती है। एक बार तो इस प्रकार का डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया था Vyapam में कि वैनगंगा नदी इनमें से किस नदी में जाके मिलती है, और ऑप्शन में जो था गोदावरी नदी था। और Vyapam जो है थोड़ा सा डीपली एमपी पूछ रहा है, जैसे कि अभी पूछा गया था कि वैनगंगा धूटी बाँध किस नदी में है करके पूछा गया था। तो धूटी बाँध जो है वैनगंगा नदी में बालाघाट जिले में। इस प्रकार के थोड़े से छोटे बाँध और डीपली आ रहे हैं पेपर में, परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं। जैसे वैनगंगा नदी में एक और बाँध है, भीमगढ़ बाँध है सिवनी में, तो वो तो थोड़ा इंपॉर्टेंट बाँध है। भीमगढ़ बाँध सिवनी में है वैनगंगा नदी में। इस टाइप के प्रश्न पूछे जा रहे हैं और Vyapam थोड़ा सा डीपली पूछ रहा है, तो आप जो थोड़ा सा देख लेना। और नदियों से इतने ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो यहाँ पे मध्य प्रदेश की पूरी नदियाँ कंप्लीट होती है। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching and have a nice day.